देखो है मुझे मालूम है कि मैं लेट हूँ लेकिन मैं क्या कर सकता है मुझे काम आगे थे लेकिन अभी सारे काम खतम वीडियोस अभी फिर से रेगिलर ली आएंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो ये सिलसिला शुरू हुआ था प्रिय प्रकाश वरियर के साथ जिसका नाम दो मिनिट तेस बलोता ऐसा लगता है कि आदमी गुट का और खेनी खा रहा है और उसके एक आग मारने से चार मिलियन फॉलोज हो गए आरे बेंचुद मैं भी ऑनलाइन आता हूँ मैं तीन घंटे अपने दोनों आख मारता हूँ मेरे चार अजार तो बढ़ा हो लेकिन नए और फिर आए हमारी बहुत आड़ वाली लड़की जिनका बहुत आड़ वाला डांस देखे लड़कों का बहुत आड़ हो गया और उनी बहुत आड़ लड़कों यह ऐसे आज वो दोनों टिक टोक में एक बहुत बड़े स्टार है और अभी लेटेस आई एक DP का नहीं वो पादू वाली नहीं RCB वाली और इस लड़की ने फेमस होने के लिए बस दो काम किये कपड़े छोटे पैने और RCB के जंडे को एक लड़के के डंडे जैसे पकड़ के खुशी-खुशी हिला दिया बस और किया था दो-तिन हवास से भरे हुए लड़कों ने इसका इंस्टाग्राम का एड़ी ढूर निकाला उसके बाद किया इसके 400 फॉलोवर से 4 लग फॉलोवर हो गए और ये बाद ये भी खतम ने होता है प्रिये प्रकाश ने कम से कम मूवी में आक्टिंग तो किया और बहुत आड़ वाली लड़की ने रस्ते पे भिकारी जैसे डांस तो किया लेकिन इस लड़की ने क्या किया जो इंस्टाग्राम में इसको ब्लू टिक मिल गया है नई मतलब तुम हमारे देश के लड़कों में कितना हवस है वो सोचो एगान जान इसी लड़की का इंस्टाग्राम अकाउंट ओफिशल बना दिया और उसको इंस्टाग्राम में सेलिब्रेटी बना के रखा है देखो हवस होना बूरी बात ने लेकिन बेंचो सारा का सारा हवस लड़कों में क्यों है लड़किया तुम भी अपनी हवस दिखाओ यार कभी-कभी अपना सारा हवस रितिक रोशन की तरफ ना दिखा के थोड़ा हवस मेरे तरफ भी दिखा और सोचो कि वाह क्या गले का हावाज है इसका वाह भेंचोत क्या गाली देता है इसका गाली सुनो तो जान में जान आता है और इसका गाली ना सुनो तो पुरा दिन बुरा जाता है ऐसा अगर तुम सच में सोचने लगी नाम जिसे गरीब बंद है जो सच में मेनत करते इनका भला हो जाएगा और मैं य एक और फोलो करो चरो थेंक यू बाइ